Next.
आप वास्तव में कैसे अमीर बन सकते हैं और कैसे अमीर नहीं बन सकते, इसके बारे में अधिक विशिष्ट विवरण में जाए। पहला बिंदु यह था कि आप कैसे अमीर नहीं बनेंगे। आप अपना समय किराए पर देकर अमीर नहीं बनेंगे। अपनी वित्तीय स्वतंत्रता हासिल करने के लिए आपके पास इक्विटी व्यवसाय का एक हिस्सा होना चाहिए। यह संभवतः सबसे महत्वपूर्ण बिंदुओं में से एक है। लोगों को लगता है कि आप धन पैदा कर सकते हैं और काम के माध्यम से पैसा कमा सकते हैं और यह संभवतः काम नहीं करेगा। इसके कई कारण हैं, लेकिन सबसे बुनियादी कारण यह है कि आपके इनपुट आपके आउटपुट से बहुत निकटता से जुड़े हुए हैं। लगभग किसी भी वेतन वाली नौकरी में, यहाँ तक कि प्रति घंटे बहुत अधिक भुगतान करने वाली नौकरी में भी, जैसे वकील या डॉक्टर, आप अभी भी घंटे लगा रहे हैं और हर घंटे आपको भुगतान मिलता है। तो इसका मतलब यह है कि जब आप सो रहे होते हैं तो आप कमाई नहीं कर रहे होते हैं। जब आप सेवानिवृत्त होते हैं तो आप कमाई नहीं कर रहे होते हैं। जब आप छुट्टियों पर होते हैं तो आप कमाई नहीं कर रहे होते हैं। और आप गैर रैखिक रूप से कमाई नहीं कर सकते। यदि आप उन डॉक्टरों को भी देखें जो अमीर हो जाते हैं, वास्तव में अमीर की तरह, तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वे एक व्यवसाय खोलते हैं। वे एक निजी प्रैक्टिस की तरह खुलते हैं और वह निजी प्रैक्टिस एक ब्रांड का निर्माण करती है। और वह ब्रांड लोगों को आकर्षित करता है, या वे किसी प्रकार का चिकित्सा उपकरण या कोई प्रक्रिया या कोई प्रक्रिया बनाते हैं जहां उनके पास बौद्धिक संपदा होती है। तो अनिवार्य रूप से आप किसी और के लिए काम कर रहे हैं और वह व्यक्ति जोखिम ले रहा है और उसके पास जवाबदेही और बौद्धिक संपदा और ब्रांड है। इसलिए वे आपको पर्याप्त भुगतान नहीं करेंगे। वे आपसे काम करवाने के लिए न्यूनतम भुगतान करेंगे। और यह कुछ न्यूनतम राशि हो सकती है, लेकिन जहां आप सेवानिवृत्त हैं वहां यह अभी भी सच्ची संपत्ति नहीं होगी। और फिर अंततः आप वास्तव में समाज के लिए उतना मौलिक निर्माण भी नहीं कर रहे हैं। जैसा कि मैंने कहा, इस ट्विटरस्टॉर्म का नाम how to create wealth होना चाहिए था, यह सिर्फ how to get rich एक अधिक आकर्षक शीर्षक था। लेकिन आप समाज के लिए नई चीजें नहीं बना रहे हैं, आप बस चीजों को बार बार कर रहे हैं। और आप अनिवार्य रूप से प्रतिस्थापन योग्य हैं, क्योंकि अब आप एक निर्धारित भूमिका निभा रहे हैं। और उन निर्धारित भूमिकाओं को सिखाया जा सकता है। यदि उन्हें स्कूल की तरह सिखाया जा सकता है, तो अंततः आप किसी ऐसे व्यक्ति के साथ प्रतिस्पर्धा करेंगे जिसके पास नवीनतम ज्ञान है, जिसे सिखाया गया है और जो आपकी जगह लेने के लिए आ रहा है। इस बात की अधिक संभावना है कि आप ऐसा काम कर रहे हैं जिसे अंततः रोबोट या एआई द्वारा प्रतिस्थापित किया जा सकता है। और इसे रातों रात थोक में बदलने की जरूरत नहीं है, इसे थोड़े समय में बदला जा सकता है। और यह आपके धन सृजन और इसलिए आपकी कमाई की क्षमता को प्रभावित करता है। इसलिए बुनियादी तौर पर आपके इनपुट आपके आउटपुट से मेल खाते हैं, आप बदले जा सकते हैं और आप रचनात्मक नहीं हो रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि यह एक ऐसा तरीका है जिससे आप वास्तव में पैसा कमा सकते हैं। इसलिए हर कोई जो वास्तव में किसी बिंदु पर पैसा कमाता है, उसके पास किसी उत्पाद या व्यवसाय या किसी प्रकार का आईपी होता है जो स्टॉक विकल्पों के माध्यम से हो सकता है।
इसलिए यदि आप किसी तकनीकी कंपनी में काम कर सकते हैं तो यह शुरुआत करने का एक अच्छा तरीका है। लेकिन आमतौर पर वास्तविक संपत्ति आपकी खुद की कंपनियां शुरू करने या आप जानते हैं निवेशकों द्वारा बनाई जाती है, वे एक निवेश फर्म में हैं और वे इक्विटी खरीद रहे हैं। तो ये धन के लिए बहुत अधिक मार्ग हैं, ये घंटों तक नहीं आता है। आप वास्तव में सिर्फ एक नौकरी या कैरियर या पेशा चाहते हैं जहां आपके इनपुट आपके आउटपुट से मेल नहीं खाते हैं। इसलिए यदि आप आधुनिक समाज को देखें तो बाद में ट्वीट तूफान के बाद से उच्च रचनात्मकता और उच्च उत्तोलन वाले व्यवसाय ऐसे होते हैं जहां आप एक घंटे का काम कर सकते हैं और इसका बहुत बड़ा प्रभाव हो सकता है, या आप एक हजार घंटे का काम कर सकते हैं और इसका कोई प्रभाव नहीं हो सकता है। उदाहरण के लिए सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग को देखें। उदाहरण के लिए एक महान इंजीनियर बिटकॉइन बना सकता है और अरबों डॉलर मूल्य का मूल्य बना सकता है। एक इंजीनियर जो गलत चीज पर काम कर रहा है या उतना अच्छा नहीं है या बिल्कुल रचनात्मक या विचारशील नहीं है या जो भी हो, पूरे एक साल तक काम कर सकता है और उनके द्वारा भेजे गए कोड का प्रत्येक टुकड़ा उपयोग में नहीं आता है, ग्राहक इसे नहीं चाहते हैं। ये एक ऐसे पेशे का उदाहरण है जहां इनपुट और आउटपुट अत्यधिक असंबद्ध हैं। ये आपके द्वारा लगाए गए घंटों की संख्या पर आधारित नहीं है। जबकि दूसरे छोर पर यदि आप एक लकड़हारा हैं, यहाँ तक कि दुनिया का सबसे अच्छा लकड़हारा भी ये मानते हुए कि वे उपकरणों के साथ काम नहीं कर रहे हैं, इनपुट और आउटपुट काफी जुड़े हुए हैं, वे सिर्फ एक कुल्हाड़ी या आरी का उपयोग कर रहे हैं, तो दुनिया का सबसे अच्छा लकड़हारा सबसे खराब लकड़हारे में से एक से तीन गुना बेहतर हो सकता है। ये कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं होने वाला है। इसलिए आप ऐसे पेशे और करियर की तलाश करना चाहते हैं जहां इनपुट और आउटपुट अत्यधिक असंबद्ध हों। ये कहने का एक और तरीका है कि आप उन चीजों की तलाश करना चाहते हैं जिनका लाभ उठाया जा सके। और लीवरेज से मेरा तात्पर्य वॉल स्ट्रीट की तरह केवल वित्तीय लीवरेज से नहीं है और इसका नाम खराब है। मैं सिर्फ टूल्स के बारे में बात कर रहा हूं। हम उपकरण का उपयोग कर रहे हैं। कंप्यूटर एक उपकरण है जिसका उपयोग सॉफ्टवेयर इंजीनियर करते हैं। यदि मैं बुलडोजर और स्वचालित रोबोट कुल्हाड़ियों और आरी के साथ एक लकड़हारा हूं, तो मैं उपकरणों का उपयोग करने जा रहा हूं और मेरे पास उस व्यक्ति की तुलना में अधिक लाभ होगा जो सिर्फ अपने नंगे हाथों का उपयोग कर रहा है और पेड़ों को उनकी जड़ों से उखाड़ने की कोशिश कर रहा है। उपकरण और उत्तोलन ही इनपुट और आउटपुट के बीच इस वियोग का निर्माण करते हैं। रचनात्मकता। इसलिए किसी पेशे में रचनात्मकता का घटक जितना अधिक होगा, इनपुट और आउटपुट के असंबद्ध होने की संभावना उतनी ही अधिक होगी। इसलिए मुझे लगता है कि यदि आप ऐसे व्यवसायों को देख रहे हैं जहां आपके इनपुट और आपके आउटपुट अत्यधिक जुड़े हुए हैं, तो उस प्रक्रिया में धन पैदा करना और अपने लिए धन कमाना बहुत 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 कठिन होने वाला है।